नमस्कार दोस्तों मैं सुझीद कुमार आईपी टेक्स स्कूल से आपका स्वागत करता हमारे इस वीडियो टिक्टोरियल में जहां हम बात करते हैं कंप्लीट पावर भी आई तो पिछले वीडियो में हमने आपके सांथ बात शीद किये थी कि पावर भी आई कब कैसे क्यों यूज करेंगे क्या वेनिफिट से बगद हो आज हम पावर भी आई ने कुछ थास नहीं कराने वाले हम बताने वाले हैं कि क्विक्ली वाइल डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पे जाए एक्सलमाइस ट्रेनिंग को सर्च करें वहां से आप ले सकते हैं हमारे पावर भी आई की रिकॉर्डेड कोर्स जो की एक डॉट आइप डॉट इंडिया डॉट को के तुरू भी जायरा सकता है वीडियो के दिस्क्र वे किसमें भी रिकॉर्डिंग शुरू हुई है और मेबी के एक हफ्ते के अंदर में इसपे रिकॉर्डिंग पुरी की पुरी आ जाएगए तो इस को को कर सकते हैं अगर आप हमारे साथ आउन्लाइन लाइब क्लास लेना चाहते हैं जिसमें सारे डाउर कोश्टन लेना चाहें तो आप साथ ज्वाइं लेन कर सकते हैं पावर भी आई लाइव क्लासेज में जो की हमारी सुरू हो रही है सेप्टेंबर शेवन से रात को दस बजे दस से ग्यारा टूजडे तरस्टे सटर्टे हफ्ते में तीन लिए एक क्लासेज होगी हैपकी एक आवर्ट की डेली और दो मंत का कोर्स डूरेशन होगा जिसमें हम पावर भी आई के सारे फीटर को कवर करेंगे साथ में लाइव इंटरेक्टिव क्लासेज होगी क्लास वीडियो में लेगा एबिटिंग होगा इस कोर्स को वन-टू-वन करते ह हैं इसकी फीस होती है तेन थाउजन लेकिन आप ग्रूप क्लास के टू-थाउजन पे गरेंगे इस नंबर पर कॉल कीजिए और अपना सी प्रिच अप कीजिए चलिए सुरू करते हैं लां अवे यह और कि हैं शुरू पारवर विदिया है और दूसरी विडियो में कुछ और चीजर दिखाना चाहते हैं पर विए में हम कैसे बिमार बनाते हैं तो मेरे पास एक एकसर सीट के डिटा हो कि देख पाराएं खिकलप क्यो आईर सेocolor सेbench незake मर्चिंग नंब तक हुआ इस अपना इंपोर्ट करना पढ़े सरा यहां भी एक्सल है और यहां भी एक्सल इस पर क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद आप चले जाए कहां पर अपने लोकेशन पर जहां आपका डेटा है डेटा को सेलेक्ट कीजिए इसकी डेटा इसकी कनेक्टिवीटी जस लाइक एक्सल की तरह है कि एक्सल में जैसे डेटा आप इंपो पर देटा आ जाएं में तरह आदेटा की तरह ही है बिल्कुल की पर तरह ही सकते कि एडवांस कर दीया अगर मैं dashboard की पीछे के background बगर लेना चाहूं तो ले सकता हूं यहां comment में गए एक wallpaper पर गए अपनी जो wallpaper एक है चूज कर लिए इसके लिए मैं इसको download करके पहले से रखा हुआ था आप जो है आप जो है नाउनलोड कर सकते बहुत सारे wallpaper आपको मिल जाए लिए तो मैं आपके ताहीं करते होऊं मैं ऑभी जो बॉल कर सेलेक किया था इस वाले वॉल पर करता हूं छोटा करा है यहां पर नॉमल के ज़िघा पर शूकरता हूं यह पूरे रिपोर्ट में पिट हो गस्कि ट्रांब्सकि थोड़ा सा कम नहीं तो सबसे पहले मैं रिपोर्ट में कुछ static डालना चाहता हूँ तो यह कार्ड दिखा है इस कार्ड पे क्लिक किया और यहां पे ड्रॉप किया तो देख सकते हैं कितनी आसानी से हम डैश्वोर्ड बना रहे हैं इसमें कोई पार्मुला का जंधर नहीं कोई प्रदर बस उठाया ड्रॉप किया बन गये और इसको अच्छी फार्मिटिंग भी दे सकते हैं इसकी फार्मिट में जाके मैंने इसको बैगराउंड पे गया एफेक्ट पे गया बैगराउन आफ किया और शैड और और यहां बोर्डर दिया कि कलर चेंज किया और इसकी कर्व को बढ़ा दिया इस तरह चाहिए अब सब्सक्राइब करना चाहिए यहां पर क्लिक करके आप यहां पर इस सारी चीज़ें हम क्लासिस के अंदर में आपको अच्छे दर्म के से दिखाएं इस तरह से अब इसी को मुझे और भी चाहिए तो मैं इसी को लूँगा कॉपी करूँगा और पेस्ट करूँगा इसको ड्रैक करूँगा अब इसमें से समफ क्वांटिटी को हटाके मैं यहां पर अपना इमांट रख लेता हूं फिर इसको कॉपी किया इसी पर पेस्ट किया इसको आग इसके बाद face को coffee करना है and paste करना मुझे यहां पहरे चाहिए rate of margin मैंने हाँ से अठाया और यह रहा हमार डिर्ट of margin को रख दिया और इसको मुझे चाहिए सम्न ही average अदिए ओप में यह हमारे rate of margin नो हाप रिष करेंगे अधर करेंगे इसको उच्छास आगे करते हैं मुझे यहां पर रेट चाहिए तो इसको अटाया और मैंने MRP को यहां रखा इस MRP को मैंने यहां पर आवरेज कर गया अब इसकी डेशमल्स बगर रहा है तो यहां वैलू में जाके इसकी डेशमल्स को आटो के जगा पे धीरो कर दीज़े इसमें मैं सेम कर सकते हैं और सब्सक्राइब मुझे यहां पर कुछ एस्टेटिक्स चाहिए तो मैं यहां पर सेरिंग लेता हूं और इसमें मुझे चाहिए अपने सेल्स चैनल की इसाफ से चैनल और मैं कौन्टिटी बेस बना रहा हूं तो मैंनों कौन्टिटी को सेलेट के यहां पर लेवल डिटेल रहेगा यहां पर लेजेंट अटा दिया हमें और इसकी बैग्डाउंड कलर भी अटा दीजिए इफेक् हाओ पिर मैं इसही पर आता हूं मैं अपना लेता हूं गज़ चाट जिसमें में रह रिखाने वाला है कि हमने अब इसकी मैंने भी मैं जै है हमां जाता हू biết जाता हूं इसकी कि रातको चेंज करना चाहिए तो यहां पर कुछ चाहिए तो मैं यहां पर डिलैविरी को स्टुष्ट चाहिए मैंने यहां इसको यह कॉपी कर लिए पेस्ट और इसको ठाकर मैंने डिलेवरी कोशच से अथा Sw fueled तो आफ डेख सकते हैं कि हमे डालने हलके में और हमारा बन रहा है यहां पर डिलेवरी पॉस्ट मैंने डाल देखना चाहते हैं तो आप सेल्स का फ्लो भी देशकते हैं तो मैंने टेबल लिया और तेबल को मैंने यहां लिया और इसको इस तरह से जाए और इसमें मुझे चाहिए जिसे की मैंने अपनी एस इडी को डाला और पुड़ा का पूरा यहां पर शोग करना है यहां पर दिया उसके बार मुझे चाहिए तोड़ा कोड़ा डाला मुझे चाहिए यहां पर समझ कि कितना टार्डेट था हमने यहां पर जड़ा कि कितना प्रसेंटेच गभान हब नपर डाला कि कितना प्रौफिट एमाउंट आया कुल तो और किस रेट में भी का बिलेवरी कॉस्ट कितना लगा इस डेट को डिलेवर अब इसमें देखिए जो हमने यहां डेट डाला है इसके आपके पूरा अब इसमें मुझे कुछ ए लगाने हैं तो मैं यहां तो फिल्टर का भी इस्तमाल कर सकता हूं कि यहां लिया और इसके ऊपर मैंने अपना रीजन डाल दिया और यहां स्लाइशर में गया है और इसकी श्रीटिंग टूरटिकल के जगा और इसको थोरा सा का लंबा किया और यहां रख दिया इसमें टाइटल है इस टाइटल को हटा देता हूं। इसकि background image background effect अधा देता हूँ नहीं चाहिए इसको और अच्छे से प्रमेटिंग की आसे पर फॉमेटिंग तरह सा टाइन चाहिए अब देखिए जैसे मैं यहां सेंट्रल पर क्लिक करूँगा सेंट्रल पर क्लिक करते ही रिपोर्ट हमारे बनें इसको मुझे क्या करना है मुवाइल लेकर जाना है यह रहा हमारा मुवाइल लेआउट इसमें आईएगा और यहां और क्लिक कर देगा अगर किसी रिपोर्ट को मुवाइल में खोला उसी हिसाब से इसको दिखना चाहिए यहां पर सेट कर सकते हैं और रिपोर्ट बन गई इसको क्या करें इसको सेब किजिए किसमें कि इसको सेब इस अपना डेटाबेस नाम दीजिए यहां पर फॉस्ट डाश्वोड हमने दिया पॉस्ट डाश्वोड और इसको हमने सेब कर गया एक लोकेशन में कोई भी लोकेशन यहां से चूज कर सकते हो जाएंगे और यहां पर ब्राउज डिवाइस पर जाएए और लोकेशन चूज किजिए कि आपको लोकेशन कहां रखना है तो मैं पाबर के अंदर पाइनल के अंदर यहां पर लाल देता हूं पॉस्ट डाश्वोड और यहां पर इसको कर देजिए से अब इस फाइल को भेज दीजिए अदर बाइस इसको भेजने का एक और तरीका है कि आप इसको यहां से पब्लिस कीजिए पब्लिस करने के बाद माइबग स्पेश में सेलेक्ट कीजिए और यह चला जाएगा आपके बेप कंसोल पर चला जाएगा यहां पे तो आपको कीजिए और खूर में करता है कैसे कीजिए और यहां पर आप दॉधी आफ़े झारूच को मैं अधंग करें यहां गेंगे तो आप क्या करेंगे आप जस्ट यहां पे लिखिए कि पावर बीआइ सर्च कीजिए पावर बीआइ पर जाए और त्राई फिरी पर चलो जाएगे तो आपको आपका email id यहां पे पूछेगा आपको अपना email id डालना है जो भी आपकी email id डालेंगे तो यह accept नहीं करेगा साइन अप नहीं करने हो गएगा तो इसके लिए आपको email id चाहिए तो यह आपकी company email id यह फिर आप मेरी course को purchase करते हैं तो मैं आपको provide कर दोगा अब इसकी work space में दाके देखिए my work space में यह जो हमने power vii का dashboard बनाया है यह देखिए यहां publish हो चुका फॉस्ट डैस्वूर्ट के नाम से अब मैं यहां अपने power vii की इस पे आता हूँ तो इसमें देखिए first dashboard यह आपका data set हो गया यह आपको कोई भी person के data को देखने सकता है data के लिए desktop पे ही आना पड़ेगा यह डाउनलोड करना पड़ेगा डेटा ऐसे ने रिखा जाता है और मैं यहां पे dashboard पे क्लिक करूँगा यहां आपको दिख जाएगा और इसको मैं यहां पे एडिटी भी कर सकता हूं जैसे यूज कर सकता हूं इसके अगर आपके पावर वियूज हो रही है तो यहां पे पावर वियू को डाली और शेयर कर देजीं यह लिंक कॉपी करके रियान रखेगा वही कुछ देख पाएगा जिसके पास पावर वियूज होगा नहीं तो नहीं देख पाएगा अद्रबाइज आप इसकी QR को डाउनलोड कर सकते हैं लेकर आप चाहते हैं पब्लिक ली मैं भेजू जिसके पावर वियूज है वह भी इस रिपोर्ट को दिख जाएगा और यह दिखेगा नहीं यह आपका यूज भी होता है तो देखिए मैंने करीब पढ़ाते हुए समझाते हुए इस रिपोर्ट को दस से पंद्रव मिनिट पे बना दिया अब इसी रिपोर्ट को अगर मुझे एक्सल पे बनाना हो अगर एक्सल पर इसी प्र भी आपको एक गंटे का सपास लग जाए कोई कि आप डेटा को लेंगे इसको समराइज करेंगे दैन इसको बिजलाइज करेंगे चार्ट और बाके चीज़ों बनाके अरेंज बड़े तो टाइम लोगेगा बट इसमें टाइम नहीं लगेगा तो आप भी यह डेटा स को डाउनलोड कीजिए और आप ट्राइज कीजिए इस तरह की रिपोर्ट बनाने की ट्राइज की नहीं है थोड़ा सा अब्जॉब कीजिए थोड़ा सा इसको एक्स्प्लोड कीजिए अगली वीडियो में हम आपके साथ डिसकॉस करेंगे इस पावर बियाए इंटरफेस नंबर स्क्रीप दिया गई है एक लास जो एंडर स्क्राइज है